पूजनीय संत समाज, सत्संग प्रेमी सज्जनों, श्रद्धा मूर्ति देवियों, सदगुरु KABIR ने एक साखी में कहा है, मन माया की कोठरी। ये भैया इको को ये कीजिए,
तो साउंडे नहीं सही सेट हो पा रहा है।
इको इको प्रतिध्वनि ना होना, प्रतिध्वनि
थोड़ा कम कर लो और साउंड सही रखो। कब से किटिर पिटिर किटिर पिटिर कर रहा है।
इको प्रतिध्वनि लाता है ना। सदगुरु KABIR ने कहा है कि मन माया की कोठरी और तन संशय का कोट, विषहर मंत्र माने नहीं काल सर्प की चोट। सदगुरु इस साखी में बताते हैं कि यह मन माया की कोठरी है, शरीर संदेहों का किला है। अज्ञान रूपी सर्प ने चोट मार करके ऐसा घाव बना दिया है कि विष को हरण करने वाला सत्योपदेश लग नहीं रहा है। सदगुरु कहते हैं मन माया की कोठरी, जैसे बर्तनों को रखने की कोठरी होती है, कपड़ों को रखने की कोठरी होती है, मक्का रखने की कोठरी होती है, पुस्तकें रखने की कोठरी होती है, वैसे एक कोठरी है और उस कोठरी का नाम है मन। और मन कोठरी में माया ही माया भरी है और माया इस ढंग से भरी है कि एकदम ठुसाठुस, थोड़ी भी खाली नहीं है। आप लोग कहेंगे महाराज ये माया क्या चीज है जो हमारे मन कोठरी में भरी हुई है। माया है हमारे मन का मोह, हमारे मन का अज्ञान। संसार के प्राणी और पदार्थों में सुख नहीं है। सुख की कामना, नाना प्रकार की इच्छा, चाहना, ऐषणा, लालसा, यही माया हमारे मन कोठरी में भरी हुई है। सड़क में निकले, किसी गाड़ी देखे, गाड़ी को देख करके ललचाए और आगे बढ़े, किसी की कोठी देखे, कोठी को देख करके ललचाए कि ऐसी कोठी मेरे पास होती तो चैन की बंसी बजती। किसी के यहाँ बैठने के लिए गए, उनका डाइनिंग रूम विशाल है, उनके डाइनिंग रूम को देख करके ललचाए कि ऐसा डाइनिंग रूम मेरे पास होता तो बैठने में कितना आनंद आता।
दूसरे के धन, दूसरे की प्रसिद्धि, दूसरे के मान सम्मान, दूसरे की योग्यता को देख देख करके ललचाना, बस यही माया है। और यही माया आप हमको नचा रही है। एक महापुरुष ने संसार को ही माया कहा है, किंतु विवेक से देखने पर पता लगता है संसार माया नहीं है। संसार के प्रति हमारे मन में जो मोह है, आकर्षण है, खिंचाव है, लिबिडो है, जिसके नाते हम परेशान हैं, वो माया है। और यही माया आप हमको नचा रही है। यदि संसार माया होती तो संसार में ज्ञानी भी तो रह रहे हैं, अज्ञानी तो माया में लिपटे हैं, तो ऐसे ज्ञानी को भी लिपटे रहना चाहिए। किंतु देखा जाता है ज्ञानी अपनी ज्ञान साधना के बल पर माया से ऊपर उठे हुए हैं। जैसे कमल पानी में रहता है किंतु पानी से ऊपर रहता है, पानी उसमें लिपायमान नहीं रहता। इसी प्रकार ज्ञानी पुरुष संसार में रहते हैं किंतु संसार से ऊपर उठे रहते हैं। एक घटना बताऊं, यह घटना है ALLAHABAD की। गुरुदेव जी के बारे में आप लोग अच्छी तरह से जानते हैं। इस क्षेत्र में गुरु जी का अनेक कार्यक्रम हुए। सदगुरु श्री अभिलाष साहेब आप लोग जानते हैं अच्छी तरह से, अनेकों बार दर्शन सत्संग का लाभ लिए। वहाँ भोजन बना था, गुरु जी अपने रूम में भोजन कर रहे थे। घंटी बजी तो संत लोग भोजन के लिए जाने लगे। तो संयोग ऐसा उस दिन जो भोजन बनाने वाले हमारे साथी थे, दाल में नमक डालना भूल गए थे। तो गुरुजी ने कहा, जो सेवा करने वाले साधक थे उनसे, कि जाओ भंडारी को बता दो आज दाल में नमक डालना भूल गए हैं। वो जा कर के बताए, दाल में नमक डाले और कटोरी में नमक लेकर के गुरुजी के पास आए और कहने लगे, गुरुजी गलती हो गई, दाल में नमक नहीं पड़ा है, नमक ले लीजिए। तब उस महापुरुष ने कहा, मुझे तो नमक पड़ा हो या न पड़ा हो कोई अंतर नहीं पड़ता है। दाल और सब्जी जितना नमक पड़ा हुआ लेता हूँ उतना बिना नमक का भी ले लेता हूँ, अंतर नहीं पड़ता है। और एक बार मैं एक माह तक बिना नमक का दाल सब्जी खाया हूँ, मेरी आदत बनी हुई है।
मैं तो इसलिए बताया कि तुम लोगों को असुविधा ना हो। यह ज्ञानी का लक्षण है। आप लोग ये ना कहिएगा कि आप अपने गुरु की प्रशंसा कर रहे हैं। मैं प्रशंसा नहीं कर रहा हूं, ये यथार्थ घटना, ये ज्ञानी का लक्षण है। और अज्ञानी की भी घटना मैं बता दूं, एक ये भी ALLAHABAD की घटना, पुरानी घटना है। एक साधु आए थे घूम, घूमने वाले, उनको चोक चटकार खाने की आदत थी और वहाँ जो लोग गए हैं जानते हैं, वार्षिक अधिवेशन में चार दिन सब्जी में मिर्ची पड़ती है। अन्य समय आप जाएंगे तो बिना मिर्ची का सब्जी आपको मिलेगी, ये ख्याल रखिएगा। तो वो अब बिना मिर्ची के सब्जी, नमक भी हल्का। ढाई दिन बीता तो भोजन के बाद जब बंदगी हुई तो वो आ करके गुरुजी के पास कहने लगे, गुरुजी क्या आप हर दिन सब्जी ही बनवाते हैं? अरे कभी कभी तो तरकारी भी बनवा लिया कीजिए। और नमक इतना सस्ता, इतना सस्ता, फिर भी इतना कम क्यों डलवाते हैं? साधना करने के लिए कफन कसे हैं और मसालेदार तरकारी के लिए ललचा रहे हैं। सोचिए, क्या ये मसालेदार तरकारी साधना में सहायक है कि बाधक है? आप समझिए उसको। इसका अर्थ यह नहीं है कि मसालेदार तरकारी खाना पाप है। कभी कभार जीभ छौंकने के लिए खा लीजिए, ये तो ठीक है, किंतु बिना तरकारी के नहीं चलेगा। बस यही माया है और यही माया आप हमको नचा रही। जिस कोठरी में आप कपड़ा रखते हैं, जिस कोठरी में आप बर्तने रखते हैं, कोठरी के सामान को आप इधर उधर कीजिए तो कुछ और अन्य सामान रखने के लिए आपको जगह मिल सकती है, किंतु इस मन कोठरी में माया इस ढंग से भरी है, इस ढंग से भरी है कि एकदम ठुसा ठुस, थोड़ी भी खाली नहीं है। कैसे? एक उदाहरण से, उदाहरण नहीं घटना से समझे। देखिए, यहाँ दो दिन का कार्यक्रम हो रहा है। ऐसे गुरुदेव जी का एक कार्यक्रम था एक क्षेत्र में, और यह घटना है छत्तीस सैंतीस साल पुरानी घटना है। ये एक गांव में एक कार्यक्रम था, जगह का अभाव था, गुरुजी की निवास कहीं और और संतों का निवास कहीं और, बिखर करके लगा हुआ था। तो एक मकान में नीचे घर वाले रहते थे, ऊपर तीन चार संतों का आसन था। तो उन्हीं संतों के बीच में मेरा भी निवास था।
तो वहाँ घर के जैसे घुसते थे, घुसते ही एक कमरा था, तो उस कमरे में घर का वो जो वृद्ध मालिक था, उनकी उम्र थी 77 की, वो रहता था। और उनको बीड़ी पीने की आदत थी। और बीड़ी पीने की इतनी आदत थी, इतनी आदत थी कि थोड़े थोड़े में वो जला करके पीता था। और जैसे बीड़ी की धुआं अंदर जाता था, इतना खांसता था, इतना खांसता था कि खांसते खांसते बलगम भी गिरने लग जाता था। अब ऐसा उनका चलता रहता था। तो तीसरे दिन 3-4 के बीच में मुझे कुछ काम से निवास में जाना हुआ सत्संग से, तो वो वृद्ध का यही काम चल रहा था। तो मैंने उस वृद्ध से कहा, बाबा जी ये बीड़ी आपको नुकसान कर रहा है, धुआं सहन नहीं हो रहा है, बीड़ी पीना छोड़ दीजिए, धुआं सहन नहीं हो रहा है। तब उस वृद्ध ने मार्के की बात कहा, ध्यान देकर सुनिए। वृद्ध ने कहा, महाराज शरीर भले छूट सकता है, बीड़ी नहीं छूट सकती है। बस यही माया है, यही माया तो रुला रही है ना। आप जितने लोग यहां बैठे हैं, सच ईमानदारी पूर्वक बताइए कि आप अपनी माया से परेशान हैं कि भगवान की माया से परेशान हैं। प्रायः लोगों को कहा जाता है कि भैया गांव में सत्संग हो रहा है, क्यों नहीं आते हैं, सब लोग आ रहे हैं, आप भी तो आया कीजिए। तब लोग कहते हैं, क्या करूं महाराज, भगवान ने ऐसी माया डाली है कि उसी की घनचक्कर में घूम रहा हूं, तेली का बैल बना हूं, घूम रहा हूं, घर गृहस्थी के जंजाल से फुर्सत नहीं है। लोग बहाना बनाते। मैं कह रहा था कि आप भगवान की माया से परेशान हैं कि अपनी बनाई माया से परेशान हैं। बीड़ी पीने की आदत क्या भगवान ने डाला है कि आपने डाला है? भगवान ने तो आपको शुद्ध बुद्ध बना करके भेजा है ना, कि बीड़ी, बीड़ी का पैकेट और माचिस की डिब्बी दे करके भेजा। क्या कोई बच्चा पैदा होता है तो बीड़ी का पैकेट और माचिस की डिब्बी लेकर आता है क्या?
आप, आप यहाँ पैदा हुए, अब पैदा हो करके बीड़ी पीने की आदत बना लिए, अब बीड़ी पीने की आदत बना लिए, अब उसी आदत से आप परेशान हैं कि नहीं? जब आप पैदा हुए तो खैनी का डिब्बी लेकर आए थे क्या कि यहाँ आप खरीदे हैं? बड़े होने के बाद, बड़े होने के बाद आप खरीदे हैं ना। और अब बीड़ी, अब खैनी के लिए ललचा रहे हैं कि नहीं? खैनी के लिए परेशान है कि ना? खैनी आदमी एक बार रोटी नहीं मांगेगा, पानी नहीं मांगेगा, सोचेगा पता नहीं किस जाति का आदमी है, होता है कि नहीं? पानी मांगने में, रोटी मांगने में आदमी को हिचक होगी, किंतु खैनी मांगने में कोई हिचक नहीं है। नौकर भी है, पता नहीं नौकर संडास से आया है, साबुन से हाथ धोया है कि नहीं, और तम खैनी रगड़ा, उसके पास खैनी नहीं है तो मालिक कहेगा थोड़ा मुझे भी तो दे दो, उसके लिए आदमी हाथ फैला लेगा। पानी के लिए आदमी हाथ नहीं फैलाएगा, भोजन के लिए आदमी हाथ नहीं फैला, फैलाएगा, किंतु खैनी के लिए आदमी जरूर हाथ फैलाएगा। क्यों? वो हमने माया बना, आदत बना लिया है, और वही आदत आप हमको परेशान कर रही है। एक सही घटना मैं बता रहा हूं। एक नौकर था और वो मालिक दोनों खेत में निंदाई का काम कर रहा था। संयोग ऐसा, मालिक के पास बीड़ी खत्म हो गया था। तो जब बीड़ी पीने की जब आदत हुई तो नौकर ने बीड़ी जलाया और पीनी, पीना शुरू किया। दोनों एक जगह काम कर रहे थे, पीना शुरू किया तो मालिक का भी मन ब-, बेचैन हो गया धुआं उनको पीते देख करके। तब मालिक ने कहा, एक आध बीड़ी रखे हो तो मुझे भी दे दो। नौकर ने कहा, हुजूर एक ही बीड़ी थी, जला करके पी रहा हूँ, दूसरी बीड़ी है नहीं। बहुत अपने मन को रोका। अंत में मालिक ने कहा, जिस बीड़ी को पी रहे इसी को तो दे दो। मालिक ने कहा, जिस बीड़ी को दे रहे हो इसी बीड़ी को दे दो। आदमी कितना गुलाम हो गया। एक लड़का है, एक लड़की, दोनों एक जगह पढ़ रहे हैं, दोनों में कोई मोह नहीं है, दोनों का मन निर्विकार है, और दोनों का मन मैला हो गया तो दोनों एक दूसरे के लिए छटपटा रहे हैं कि नहीं? एक दूसरे से मिलने के लिए परेशान है कि नहीं? माता पिता ब्रेक लगा रहे हैं तो दोनों अपने माता पिता को बताए घर छोड़ के भाग भी तो जा रहे हैं।
तो भाग जा रहे हैं। ये बताओ, ये भगवान की बाई भगवान की बनाया हुआ माया है कि उस लड़के और लड़की की माया है? लड़के और लड़की की माया है ना। तो आप हम जितने लोग परेशान हैं, दुखी हैं, रात्रि में नींद नहीं आ रही है, रात्रि में नींद की गोली खाना पड़ रहा है, ये भगवान की बनाई माया है कि आपकी हमारी बनाई माया है? आपकी हमारी बनाई माया है, ना कि भगवान की माया है। एक शहर था, जैसे आपका पटना राजधानी है, वहाँ एक वो था चिड़ी चिड़ियाघर था, जहाँ अनेक प्रकार के जानवर थे, अनेक प्रकार के जानवर थे, चिड़ियाघर था। तो उन जानवरों में एक बनमानुस भी था जो बड़ा नटखट था, करता था, समय से खुलता था, लोग जाते थे और खूब उस चिड़ियाघर की कमाई होती थी। बनमानुस बूढ़ा हो गया था, संयोग ऐसा एक दिन वो मर गया। तो मर गया तो वहाँ का नटखट रंग रौनक थोड़ा ढीला हो गया, लोगों का आना जाना कम हो गया। तो वहाँ का मैनेजर परेशान हुआ और परेशान हो करके वो बनमानुस ढूंढने लगा, नहीं मिला। तो एक हलवाई की दुकान में गया और हलवाई से पूछा, ये बताओ तुम एक दिन में कितना कमा लेते हो? ये पुराने ज़माने की बात। तो उस हलवाई ने कहा, मैं एक दिन में ढाई तीन सौ रुपया कमाता हूँ। तो मैनेजर ने कहा, मैं आपको प्रतिदिन पाँच सौ रुपया दूंगा, आप मेरे चिड़ियाघर में चलिए। तो उस हलवाई ने कहा, क्या करना पड़ेगा? मैनेजर ने कहा, करना कुछ नहीं है, वह चिड़ियाघर में अनेक जानवरों के बीच में बनमानुस का खोल पहन करके आठ घंटा आपको ड्यूटी करना है। तो उन्होंने सोचा बड़ा अच्छा काम है, काम धाम कुछ करना नहीं है, बनमानुस का खोल पहन लेना है और चिड़ियाघर में रहना है। चल दिया। और नौ से पाँच उसकी ड्यूटी, आठ घंटा में पाँच सौ मिल जाता था। एक दिन, अब वो तो पुराना जो बनमानुस था तो ओरिजिनल था, वो तो डुप्लीकेट था, नटखट कर रहा था, अपने बनमानुस के पिंजड़े में था। अब पिंजड़ा दो तल्ले का था, नीचे सिंह रहता था और ऊपर में बनमानुस। जैसे लोग आए देखे, खूब नटखट कर रहा था, झूल रहा था। और जो पिंजड़ा था मतलब बांस की फट्टी का था, पुराना हो गया था, पकड़ करके झूल रहा था, कूद रहा था। संयोग ऐसा, जिस पट्टी पर पैर पड़ा तो पट्टी ही टूट गई।
जैसे वो पट्टी टूटी, वो बनमानुष सिंह के पास पहुंचा। सिंह भूखा था, देखा बनमानुष की ओर जाने लगा तो जाने लगा तो वो बनमानुष जान को छिपाने के लिए दीवार के किनारे चिपकने लगा, कांपने लगा कि अब तो ये सिंह खा जाएगा कह कर। ऐसा था। धीरे धीरे वो सिंह बनमानुष के निकट पहुंचा और पहुंच करके बनमानुष के कान में मुख लगा करके कहा, खैनी रखे हो। सिंह बनमानुष से कह रहा है, खैनी रखे हो। तब बनमानुष ने कहा, तुम सिंह हो करके खैनी की बात करते हो। बनमानुष ने कहा। तब सिंह ने कहा, मैं ओरिजिनल नहीं हूं, डुप्लीकेट हूं। जैसे सिंह ने कहा मैं ओरिजिनल नहीं हूं, डुप्लीकेट हूं, बनमानुष ने कहा मैं भी डुप्लीकेट हूं। आप हम जितने लोग बैठे हैं सब हृदय में हाथ रख करके विचार करें, क्या आप हम ओरिजिनल हैं कि डुप्लीकेट हैं? आप हम सोचें, आप हम निर्णय लें। यदि इन चीज़ों का आप हम सेवन कर रहे हैं तो सोचिए आप हम डुप्लीकेट ही हैं, ओरिजिनल नहीं है। क्यों? आप देख लीजिए, किसी बैल को मुख से धुआं उड़ाते नहीं देखा है आप, देखा? किसी गधा को।
इसमें नहीं आ रहा है, माइक में आवाज दीजिए ना। कि मैं कह रहा था, किसी गधा को आप खैनी रगड़ते नहीं देखे हैं, किसी जानवर को आपने बोतल उड़ेलते देखा है? नहीं देखा है ना। और मनुष्य शान के साथ कर रहा है, क्यों? इसीलिए KABIR साहब ने व्यंग में कहा है कि मानुष केरी खोलरी ओढ़े फिरत हैं बैल। ऐसा लगता है कि बैल मनुष्य का खोल ओढ़ ओढ़ कर पहन घूम रहा है। यदि आप हम मनुष्यता से विपरीत चल रहे हैं, उन चीज़ों का सेवन कर रहे हैं जिन चीज़ों का सेवन नहीं करते हैं, तो हम लोग भी तो बैल ही हैं। क्यों क्यों मांग रहे हैं, क्यों गुलाम बने हुए हैं? आदत है, माया। और यही माया आप हमको परेशान कर रही है, बाहर की माया नहीं परेशान कर रही। किसी भगवान, कोई भगवान नहीं है दुनिया में जो आपको नचा रहा है। आपकी मन की माया ही भगवान, मा, माया ही आपको नचा रहा है। इसी शरीर में ही भगवान भी बैठा हुआ है और शैतान भी है। यदि हम अपने मन को शोध लिए, अपने जीवन को सुधार लिए, तो मनुष्य से ही, मनुष्य से भगवान और कहाँ दिखेगा। और जो आदमी अपने आप को नहीं सुधार पाया तो उनके समान शैतान कौन है? और तो अपने को सुधारें, ये जीवन अपने को सुधारने के लिए मिला। देखिए, टोकरी होती, बस मैं एक दो मिनट में अपनी बात पूरा कर रहा हूँ। टोकरी होती है, माली के पास भी टोकरी होती है, और शहर में जो झाड़ू लगाने वाले होते हैं उनके पास भी टोकरी, टोकरी टोकरा एक ही तो है ना। माली अपनी टोकरी लेकर के बाग में जाता है और सुंदर सुंदर फूलों को चुन करके अपनी टोकरी फूलों से भरता है। और झाड़ू लगाने वाला वो भी अपनी टोकरी लेकर के शहर में निकलता है, किंतु अपनी टोकरी किससे भरता है? कचड़ा से भरता है। भरता है ना। कचड़ा उठाना पाप नहीं है, पुण्य है। फिर भी यहाँ सर्वांश न लें, लक्ष्यांश लें।
टोकरी, माली अपनी टोकरी फूलों से भर रहा है और कचरा उठाने वाला अपनी टोकरी कचरा से भर रहा है। ये मनुष्य शरीर टोकरी है। KABIR साहब ने बीजक में कहा है, देखिए बुक स्टॉल में बीजक देखिएगा, एक साखी में KABIR साहब ने कहा है, फूल रहन की टोकरी घोरे खाया घी। ये मनुष्य शरीर फूल रखने की टोकरी है, ये हृदय टोकरी है, अंतःकरण टोकरी है। अब इस टोकरी में आप हम फूल रख रहे हैं कि कचरा, ये आप और हमारे पर निर्णय है। फूल रखेंगे तो टोकरी महकेगा, खुशबू निकलेगी, और कचरा रखेंगे तो टोकरी से दुर्गंधी निकलेगी कि नहीं। यहाँ आप हम जितने लोग बैठे हैं, मेरा आप सबों से हाथ जोड़ करके मैं निवेदन करता हूँ, आप हम दो दिनों के लिए यहाँ इकट्ठे हुए हैं। आज तक इस शरीर रूपी टोकरी में क्या रखे हैं ये आप छोड़ दीजिए, किंतु अभी निर्णय लीजिए, आज ही निर्णय लीजिए कि आज से इस हृदय रूपी टोकरी में, शरीर रूपी टोकरी में खैनी कभी नहीं डालूंगा, बीड़ी कभी नहीं खोसूंगा, बोतल कभी नहीं उड़ेलूंगा। यह यदि निर्णय करके आप हम यहाँ से उठे जाएं तो आपका हमारा इस तिनटंगा सत्संग में आना सार्थक है। और नहीं संकल्प लिए तो आप सुनते सुनने वाले हैं और आप हम कहने वाले हैं, आप हम दोनों रस्म अदा कर रहे हैं, सत्संग से लाभ नहीं ले पा रहे हैं। तो मेरा आप सबों से निवेदन है कि आप अपने हृदय रूपी टोकरी को, अंतःकरण रूपी टोकरी में आज से आप हम गंदगी न डालने का प्रतिज्ञा करके यहाँ से उठें, तभी हमारा सत्संग में आना सार्थक है। तो KABIR साहब की एक साखी कि मन माया की टोकरी, तन संशय का कोट, विषहर मंत्र माने नहीं, काल सर्प की चोट। पर मैं कुछ निवेदन कर रहा था, बस मैं इतना कहकर अपनी वाणी को विराम दे रहा हूँ। और हमारे बीच अच्छे अच्छे संत प्रवक्ता हैं, उन लोगों के आप हम गंभीर विचार श्रवण करेंगे। बोलिए सदगुरु।